हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? The strongest supreme system के पिछले एपिसोड में देखा था, जो यहाँ पे सिस्टम यहाँ पे अपग्रेड हो चुका था और यहाँ पे लड़की के अपीयरेंस में आ गया था और मैन कैट की प्रीवियस मेमोरी के हिसाब से उसने यहाँ पे कपड़े भी चूज कर लिए थे और मैन कैट ने यहाँ पे अच्छे से सो पाए, इसलिए यहाँ पे ए I D mode को ऑन कर दिया था। और वो मोड बेसिकली हमारी जितनी भी पास्ट की घटनाएँ और जितनी भी बुरी मेमोरी उसको यहाँ पे अपने सपने में आने से बचाता है। और फिर यहाँ पे सिस्टम एक स्क्रीन में मैन कैट की जो पास्ट की मेमोरी उसको देखने लगा थी। और अब आगे तो हमको दिखाया जाता है जो मेन कैरेक्टर यहाँ पे एक ग्रुप में ट्रेनिंग कर रहा होता है और यहाँ पे अपने साथ एक कुत्ता भी होता है। और थोड़ी देर बाद यहाँ पे एक बंदा आता है और जितने भी लोग हैं उन लोगों के ग्रुप में खड़ा करते उनका यहाँ पे रैंक बताने लगता है और उसमें से जो हमारा मेन कैरेक्टर उसका यहाँ पे पहला रैंक आया होता है और उसकी उम्र यहाँ पे सिर्फ छः साल ही होती है। और बाकी लोगों को जाने का कह के मेन कैरेक्टर को रोक लेता है और मेन कैरेक्टर अपने कुत्ते को पानी पिलाने लगता है। और तभी यहाँ पे जो ग्रुप का लीडर है वो आता है और उसका नाम फ्रॉस्ट फादर होता है और उसको देख के यहाँ पे जो मेन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। और जो यहाँ पे फ्रॉस्ट फादर मतलब लीडर है वो यहाँ पे मेन कैरेक्टर के पास आता है और कहता है कि मुझे पता था कि तुम अपने पापा को कभी भी निराश नहीं करोगे। तो वो सुन के जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि मैं यहाँ पे अपना सबसे बेस्ट दूंगा। तो वो सुन के जो लीडर होता है वो कहता है कि उसके बदले में तुमको यहाँ पे कुछ चाहिए और कुछ चाहिए तो तुम यहाँ पे मांग लो और जो तुम्हारे फादर है तुम्हारी सेफ्टी का यहाँ पे पूरा ख्याल रखेंगे। पर जो मेन कैरेक्टर यहाँ पे मना कर देता है। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे लीडर होता है वो कहता है कि मैंने यहाँ पे सुना है कि जो तुम्हारा कुत्ता है वो भी यहाँ पे तुम्हारे साथ ट्रेनिंग करता है और वो उसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो वो सुन के जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और बहुत ज़्यादा स्मार्ट है और हमेशा मेरे साथ रह के ट्रेनिंग करता है और इसकी वजह से मैं यहाँ पे फर्स्ट प्लेस पे आ पाया हूँ। तो वो सुन के जो लीडर होता है वो कहता है कि मुझे लगता है कि तुमको ये कुत्ता काफ़ी पसंद आ चुका है और मैंने पहली बार ऐसा सुना है कि तुमने अबे एक ही सेंटेंस में इतने सारे शब्दों का यूज़ किया हो और मुझे बताओ कि इस कुत्ते का यहाँ पे नाम क्या है। तो वो सुनने के बाद जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि इसका नाम यहाँ पे मैंग केल है और वो यहाँ पे मेरा पार्टनर है। और यहाँ पे जो कुत्ता है वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है और मेन कैरेक्टर भी यहाँ पे चाट रहा होता है। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे लीडर होता है वो कहता है क्या मुझे लगता है कि तुम यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यंग हो, पर अभी यहाँ पे टाइम आ चुका है तुम्हारा सबसे पहला टास्क देने का। और फिर यहाँ पे जो मेन कैरेक्टर बिल्कुल रेडी हो जाता है और फिर यहाँ पे जो लीडर होता है अपनी जेब में से एक गन निकालता है और मैन कैरेक्टर को देते हुए कहता है कि इस कुत्ते को यहाँ पे मार दो।
और फिर यहाँ पे जो मेमोरी यहाँ ही ख़त्म हो जाती है और यहाँ पे जो सिस्टम है वो मैन के पास आती है और कहती कि मुझे यहाँ पे मेरा नाम काफ़ी अच्छे से पसंद आए और मास्टर आप यहाँ पे आराम से सोना। और फिर हमको नेक्स्ट दिन का सीन दिखाया जाता है, मतलब एकदम सुबह का छः बजे या पाँच बजे का। और जो मेन कैरेक्टर है हॉल की तरफ जा रहा होता है और कहता है कि मुझे अभी भी बहुत ज़्यादा नींद आ रही है और अपने मन में कहता है कि मुझे यहाँ पे सारे मिनिस्टर को फॉलो करके मेन हॉल में जाना पड़ेगा और यहाँ पे मुझे जो वेयरफार्म की बिल्डिंग है उसके बारे में बात करना पड़ेगा और यहाँ पे जीरा से पूछना पड़ेगा कि आप उसका फाइनल डिसीजन क्या है। और कहता है कि यहाँ पे गोल्ड मास्टर इंस्पेक्टर के लिए नहीं था तो मैं यहाँ पे बिल्कुल भी उनकी बात नहीं मानता और यहाँ पे नहीं आता। और यहाँ पे मैन गेट को देख के यहाँ पे जी और उसकी जो वाइफ है उसको यहाँ पे ग्रीट करती है। और फिर यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर वो भी यहाँ पे मेन कैरेक्टर को देखता है और उसके पास जाके उसको ग्रीट करता है और कहता है कि मुझे लगता है कि यहाँ पे प्रिंस कल रात को यहाँ पे अच्छे से नहीं सो पाए। ऐसा है तो मेरे घर यहाँ पे एक धूप रखा है जो यहाँ पे आपके माइंड को एकदम शांत कर देगा और आपका यहाँ पे जो नींद है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और यहाँ पे जो काउंट है वो ख़त्म होने के बाद मैं यहाँ पे किसी को मेरे घर पे भेज दूंगा और वो चीज़ आपके घर पे पहुँचा देगा। और वो लाइन सुनने के बाद यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर के पास जितने भी बंदे होते हैं पूरे सॉफ्ट हो जाते हैं और मैन कैरेक्टर तो पूरा सॉफ्ट हो जाता है। और फिर जो मैन कैरेक्टर वो उस पर चिल्लाने लगता है और कहता है क्या तुम यहाँ पे मुझे धूप दे के मारना चाहते हो? और अपने मन में सोचते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, मुझे यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ग्रीट कैसे कर सकते हैं, क्या उनका यहाँ पे घर पे पानी बहुत ज़्यादा खराब आने लग गया है और क्या मैं उसको यहाँ पे ख़त्म कर दूँ? और फिर कहता है डैम नहीं, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, मैं ऐसा तो नहीं कर सकता और मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भरा हो सकता है। और कहता है रुको मुझे यहाँ पे थोड़े लोगों को जाने देना चाहिए और उसके बाद मैं उनको ख़त्म कर दूंगा। और फिर कहते हैं नहीं नहीं मुझे यहाँ पे शांत होना चाहिए, जो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे दांग डायनेस्टी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन है। और कहता है कि नहीं उसको यहाँ पे नहीं मार सकता, अगर मैं उसको यहाँ पे मार दूंगा तो यांग डायनेस्टी यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी और यहाँ पे एम्प्रेस को भी उसके यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और फिर मैन कैरेक्टर कहता है शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। और वो सुनने के बाद जो प्राइम मिनिस्टर होता है उनको भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और अपने मन में कहते हैं क्या मैं तुमको यहाँ पे पॉइजन देके मार दूंगा, अगर वो यहाँ पे पागल औरत के लिए नहीं था तो मैं कभी भी वो ग्रीड भी नहीं करता। और क्या तुमको ऐसा लगता है कि तुम यहाँ पे मुझे मार पाओगे? तुम यहाँ पे एकदम ऑर्डिनरी बंदे हो जिसके पास यहाँ पे कोई भी कल्टीवेशन नहीं है, और क्या तुम्हारे में इतनी हिम्मत आ चुकी है तुम यहाँ पे मुझे मार सको? और फिर कहता है कि नहीं मुझे भी यहाँ पे शांत होने की ज़रूरत है। और फिर मैन कैट से कहता है कि प्रिंस आपको यहाँ पे कुछ गलत फहमी हो चुकी है, मैं तो यहाँ पे हमारी कंट्री के बारे में सोच रहा हूँ और हमारी जो सोसाइटी उसको यहाँ पे इम्प्रूव करने के बारे में सोच रहा हूँ। और कहता है कि आपने यहाँ पे जो पास्ट में जो काम की इससे यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा खुश हो चुका हूँ और मुझे पता चल चुका है कि आप यहाँ पे कैसे टाइप के पर्सन हो और आपके लिए जो टाइटल है परफेक्ट सॉफ्ट राइस तांजू वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और आप उसे यहाँ पे डिजर्व करते हो।
और वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर पूरा शौक रह जाता है और कहता है कि इतने सारे लोगों में मेरा नाम लेने की क्या ज़रूरत है। और फिर कहता है, रुको, यहाँ पे सारे लोग। और फिर पीछे मुड़ के देखता है कि सारे लोग मैन कैरेक्टर पे हंस रहे होते और वो देख के जो मैन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और अपने मन में कहता है कि तुमने यहाँ पे सारी रात जाके उसकी प्रैक्टिस करी होगी, मुझे यहाँ पे डाउट है। और फिर यहाँ पे जो मीटिंग वो ख़त्म हो जाती है और फिर जो मैन कैरेक्टर वो एम्प्रेस के सामने खड़ा होता है। और यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है वो कहती है कि यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर तुम्हारे इतना ज़्यादा सपोर्ट क्यों कर रहे थे, क्या तुमने यहाँ पे ऐसा कुछ काम किया इसकी वजह से तुम्हारा सपोर्ट कर रहे? और अपने मन में सोचती कि यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ऐसा कैसे प्रिंस को ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं और क्या यहाँ पे प्रिंस ने ऐसा कुछ काम किया है जिसकी वजह से उनका माइंड यहाँ पे चेंज हो चुका है। और वो सुनने के बाद जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा सरप्राइज हूँ कि यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर उनका एटीट्यूड पूरा चेंज हो चुका है, मुझे लगता है कि वो कल रात यहाँ पे अच्छे से नहीं सोए। और मैजेस्टी आपने पहले देखा वो यहाँ पे मीटिंग में कैसे स्माइल कर रहे थे। तो वो सुनने के बाद जो जाऊ होता है वो कहता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अजीब है, क्या यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बीमार हो चुके हैं, क्या क्या उसकी यहाँ पे कोई कनेक्शन है। तो वो सुनने के बाद जो जाओ की वाइफ होती है वो कहती है कि हमको इसके बारे में और सोचने से में कुछ भी होने वाला है नहीं। और फिर जो मैन कैरेक्टर वो अचानक से कहता है कि यहाँ पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है, मुझे फटाफट जाना पड़ेगा। और जाते हुए कहता है कि मैजेस्टी मैं यहाँ पे शाम तक एम्पीरियल स्टडी में आपको कंपनी देने के लिए आ जाऊंगा। तो वो सुनने के बाद जो जाऊ होता है वो कहता है कि प्रिंस आप यहाँ पे कहाँ जा रहे हो और क्या आप यहाँ पे आज का लंच नहीं खाने वाले। और मैन कैरेक्टर वो सुनने के बाद कहता है कि मैं यहाँ पे पैसे बनाने के लिए जा रहा हूँ और मैं यहाँ पे आज का लंच नहीं खाऊंगा। और वो सुनने के बाद जाओ और उसकी जो वाइफ होती है अपने मन में सोचती है क्या पैसे बनाने लिए जा रहे हो। और यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है वो कहती है क्या उसके यहाँ पे पॉकेट मनी बहुत ज़्यादा कम है और कहती कि हो सकता है। और जो एम्प्रेस होती है वो यहाँ पे सोचती कि वो यहाँ पे अभी वेयर हाउस का काम कर रहे और जिसकी वजह से उसके हाथ में पैसा बिल्कुल भी नहीं बचता होगा और मुझे यहाँ पे कुछ भी बहाना करके जो उसकी पॉकेट मनी वो बढ़ानी पड़ेगी।